प्रगती पत एजुकेशनल और चेरिटेबल ट्रस्ट जो की अपने इस तीन स्कूल चलाती है उनी में से एक स्कूल उनका यमना खादर के पुल के नीचे चलता है और इसमें बच्चों को पढ़ाया जाता है अभी हाली में बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ वहां पर हवन कराया गया और उनको हवन के बारे में जानकारी दी गई मंतरों के बारे में बताया गया जैसा कि आप सब लोग जानते हैं आज कल कोविट के वेक्सिनेशन चल रहा है और ये काम द्वारका में भी काफी जोर शोर से चल रहा है संस्थाएं अपने मेंबर्स को हॉस्पिटल के साथ टाई अप करके वेक्सिनेशन करा रही हैं और ऐसे ही द्वारका में एक सीनियर हप संस्था है उन्होंने भी अपने मेंबर्स को वेक्सिनेशन तिलवाया साथ संस्था ने अपने कार्याले में इंटरनेशनल भूमेंट डे सेलिब्रेट किया इस अपसर पर उन्होंने अलग-अलग शेत्रों में काम करने वाली महीलाओं को बलाया था जिसमें स्रीमती संधिया सिंग, श्रीमती मंजुला जो की अड़ोकेट हैं पुनीता जी जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, मिसेज अंजु सेथी, मिसेज ममता मिश्रा, मिसेज मंजु और मिसेज अंकीता तिर्खाती और इसके सासाती लाल बहादुर शास्त्री टेकनिकल इंस्चूट से 23 बच्चों को बुलाया गया था जहां पर उन बच्चों को उन एजवेल एस्सोशेशन द्वारका ने अकाश हेल्थ केर के साथ एक फ्री मेडिकल हेल्थ चेकप कैम्प और्गनाईस किया था उनिया सदन द्वारका सेक्टर चार में इस मौके पर लोगों की जाँच के साथ साथ कई मेडिकल टेस्ट भी किये गए इस अफसर पर वहाँ पर लोगों को देखने और जानकारी देने के लिए डॉक्टर इंदर कस्तूरिया और डॉक्टर रहुल कुमार भी मवजूद थे इस तरह की और भी रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं